Hello everyone, welcome to my channel. आज हम chocolate Chocochip cookies बनाएंगे और थोड़े टाइम पहले मैंने इंस्टाग्राम पे इसकी फ़ोटोज़ अपलोड करी थी और आप लोगों ने काफ़ी अप्रिशिएट किया था, तो आज मैं उसकी रेसिपी लेके आई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं।
cookies बनाने के लिए हमें चाहिए ऑल पर्पस फ्लावर या maida, butter, cocoa powder, choco chips, cornflour, baking powder, baking soda, vanilla essence, caster sugar और थोड़ा सा दूध।
इन सब ingredients का एग्जैक्ट मेज़रमेंट और क्वांटिटी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ऐड करूँगी, आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम ड्राई इंग्रेडिएंट से शुरू करेंगे। मैंने यहाँ पे ऑल पर्पस फ्लावर लिया है। अब हम इसमें अपना Cocoa Powder ऐड करेंगे। सारे ड्राई ingredients को एक साथ मिला के हमें अच्छे से सीव करना है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। अभी मैं यहाँ पे अपना Baking Powder डाल रही हूँ और फिर हम इसमें Baking Soda ऐड करेंगे। अब मैं यहाँ पे कॉर्नफ्लोर डाल रही हूँ, ये ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे और ये अच्छे से मिल जाए। Cocoa Powder में हमेशा बहुत लम्स आते हैं, तो अगर आप कुछ भी बना रहे हैं Cocoa Powder से, चाहे केक या cookies, उसे हमेशा ऐसे ही यूज़ करें। अब ये हमारा अच्छे से ड्राई इंग्रेडिएंट मिक्स हो गया है। अब हम हमारे दूसरे ingredients के साथ काम करेंगे। अब मैंने यहाँ पे बटर लिया है। आपको बटर रूम टेम्परेचर पे लेना है, ना इसे मेल्ट करना है और ना डायरेक्ट फ्रिज से निकाल के यूज़ करना है। तो जब भी आप cookies बना रहे हैं तो उससे एक घंटा पहले बटर को बाहर निकाल के रख दें।
अब हम बीटर की हेल्प से इसे विस्क करेंगे। हमें इसके बिल्कुल हल्के हाथों से क्रीमिंग करनी है। आप अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप हैंड ग्राइंडर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें Caster Sugar ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे Caster Sugar यूज़ करी है, आप चाहें तो पीसी हुई चीनी जो बूरा आता है उसे भी यूज़ कर सकते हैं। Caster Sugar से एक अच्छा क्रंच आता है cookies में और एक अलग फ्लेवर आता है। ध्यान रहे हमें इसकी क्रीमिंग ज़्यादा नहीं करनी है, केक की तरह इसे ज़्यादा बीट नहीं करना है। ज़्यादा बीट करने से इस, हमारी जो cookies है वो बिल्कुल पतली बनेगी और फ्लैट बनेगी। अब हम हमारे ड्राई ingredients इसमें मिक्स करेंगे। मैं यहाँ टू बैचेस में इन्हें मिक्स करूँगी ताकि ये अच्छे से मिल जाए। हमेशा cookies बनाएं या फिर केक बनाएं, आप अपने मेज़रमेंट का ध्यान रखें। जो मेज़रमेंट दिया हुआ है आप उसी के अकॉर्डिंग अगर बनाएंगे तो आपकी cookies अच्छी बनेगी बिल्कुल।
और हम जो cookies के लिए जो भी ingredients यूज़ कर रहे हैं, वो हमेशा रूम टेम्परेचर पे ही होने चाहिए, चाहे वो बटर हो या मिल्क हो, हमें फ्रिज से निकाल के उसे यूज़ नहीं करना है। ये कुछ टिप्स अगर आप याद रखेंगे, ध्यान में रखेंगे तो आपकी cookies बिल्कुल अच्छी बनेगी। अब मैं यहाँ पे Vanilla Essence ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास चॉकलेट एसेंस है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसमें Choco Chips ऐड करूँगी। आप इस स्टेज पे Choco Chips के साथ ड्राई फ्रूट भी मिक्स कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट के साथ भी ये बहुत टेस्टी लगती है। अब हम इसे अच्छे से मिलाएंगे। अब हम इसमें डो लगाने के लिए दूध मिलाएंगे। आप हमेशा थोड़ा थोड़ा करके दूध मिलाएं जितनी ज़रूरत है। मैंने यहाँ पे अभी वन टीस्पून दूध मिलाया है और हमें इस टाइप से इसका डो लगाना है। हमें ज़्यादा गीला नहीं करना है इसको। हम अगर इसका बॉल शेप दे के देखते हैं तो इस टाइप से बंधना चाहिए। बस हमें बंधने जैसी कंसिस्टेंसी का ही डो लगाना है। अब इस डो को हम लगभग आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे। अब हमारा ये डो रेडी है। मैंने आधा घंटा इसे फ्रिज में ढक के रखा था। अब हम स्कूपिंग से हमारा cookies बनाएंगे। स्कूपिंग करने से हमें सब एक ही साइज़ और शेप की cookies मिलेगी, वरना अगर हम अलग-अलग शेप में या साइज़ में cookies बनाते हैं तो सबका जो baking टाइम है वो अलग-अलग लगता है और हमें इन सबको एक साथ बेक करना है, इसलिए हमेशा एक ही साइज़ और शेप की cookies बनाने का ट्राई कीजिए। मैंने cookies बनाने शुरू करने से पहले अपना जो oven है उसे Preheat के लिए रख दिया है और कुछ cookies हम अपने कढ़ाई में या कुकर में बनाएंगे तो मैंने उसे भी गर्म करने के लिए रख दिया है। तो हमेशा cookies बनाते वक्त अपना oven और कुकर Preheat के लिए ज़रूर रखें। इस टाइप से हमें सब एक ही साइज़ की cookies बनके तैयार करनी है। अब ये हमारी cookies रेडी है। मैंने यहाँ baking paper ऑलरेडी लगा रखा था। अब हम इसके ऊपर Choco Chips लगाएंगे। आप यहाँ पे चाहे तो कैश्यूज़ भी लगा सकते हैं इसके साथ में। cookies को थोड़े थोड़े से डिस्टेंस पे रखें हमेशा, क्योंकि जब ये बेक होगी तो स्प्रेड होगी, तो इसलिए जो मैं कढ़ाई में cookies बनाने वाली हूँ उसमें मैंने सिर्फ चार ही cookies रखी है अपनी प्लेट पे। अब हम इन सारी cookies को baking के लिए रखेंगे। मैंने यहाँ जो कढ़ाई है इसके नीचे रिंग लगाई है। अब रिंग के ऊपर हम हमारी प्लेट रखेंगे। कढ़ाई में बेक होने के लिए लगभग 20 से 25 मिनट हमें लगेंगे। जो बचा हुआ डो है इसे मैंने वापस फ्रिज में रख दिया है। जब हम सेकंड बैच बनाएंगे उससे पहले निकालेंगे। अब ये हमारी cookies बनके रेडी है।
और इसमें बहुत अच्छे क्रैक्स आ गए हैं और कलर भी बहुत अच्छा आया है। ये बिल्कुल परफेक्टली बेक हुई है। अब हम हमारी कढ़ाई वाली cookies चेक करेंगे। ये ठंडी हो गई है। इसे बेक होने के लिए 20 मिनट लगे थे और मैंने बीच में भी इसे चेक किया था। आप गैस हमेशा लो रखें, ज़्यादा हाई करके ना पकाएं इसे और बीच-बीच में चेक करते रहिए। तो अब हम इसे चेक कर रहे हैं, ये ठंडी हो गई है बिल्कुल। देखिए ये पीछे से भी बिल्कुल अच्छे से बेक हुई है, ये बिल्कुल भी बर्न नहीं हुई है। अब हम दोनों cookies जो हैं उससे बिल्कुल ठंडा होने के बाद तोड़ के देखेंगे।
देखिए अब हम इसे तोड़ के देख रहे हैं, बहुत अच्छे से बेक हुई है और अंदर क्रंच भी बहुत अच्छा आया है। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में भर के रख सकते हैं। ये पंद्रह दिन तक बिल्कुल टेस्ट इसका ऐसा ही रहेगा और ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगी।
तो आप ये cookies इन्हीं टिप्स और ट्रिक्स के साथ बनाइए और मुझे बताइए कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। And please do like, share, comment and subscribe my channel and press the bell icon. Thank you, bye bye.